हेलो एवरीवन, आज डेट है 27 मार्च और द हिंदू एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। आज हम दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे। एक आर्टिकल पार्लियामेंट की जो कंडीशन है उससे रिलेटेड और सेकंड आर्टिकल महाराष्ट्र के जो हॉस्पिटल में आग की जो रिलेटेड इंसिडेंट बढ़ते जा रहे हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट आर्टिकल है वो पार्लियामेंट से रिलेटेड है। सबसे पहले अगर कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि पार्लियामेंट की जो फंक्शनिंग है वो समय के साथ जिस तरीके से डिटेरिएट हो रही है, अगर उसको रोका जाता है तो जिस कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के लिए पार्लियामेंट को बनाया गया था उसको फुलफिल किया जा सकता है। स्टार्टिंग में इस आर्टिकल की शुरुआत इस तरीके से की गई है कि पार्लियामेंट का जो बजट सेशन का सेकंड फेज अभी चल रहा था और उस सेकंड फेज को जो ओरिजिनल प्लान है उससे दो सप्ताह पहले ही ख़त्म कर दिया गया। इससे पहले भी अब 2020 की बात चल रही है, 2020 में भी बजट सेशन को कोविड नाइन्टीन की वजह से पहले ही ख़त्म कर दिया गया था। उसके बाद में मानसून सेशन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान मानसून सेशन को 18 दिन का बनाया गया कि 18 दिन तक मानसून सेशन चलेगा, लेकिन बहुत सारे जो पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं वो पॉजिटिव हो गए, स्टाफ पॉजिटिव होने की वजह से सिर्फ 10 दिन तक चला मानसून सेशन। अब जो विंटर सेशन है उसको तो कैंसिल ही कर दिया गया था। तो इस तरीके से जो फिसल ईयर 2021 है, 2020-21, उसमें लोकसभा की सीटिंग हुई 34 दिन के लिए और राज्यसभा की सीटिंग हुई 33 दिन के लिए। मतलब अब तक की हिस्ट्री में देखें तो सबसे लोवेस्ट। देखो ये तो पेंडेमिक की बात हो गई, पेंडेमिक के समय की बात है, इसीलिए ये सारी चीज़ें की गई थी। लेकिन देखो मेन चीज़ ये है कि ये तो पेंडेमिक की वजह से हुई है सिटिंग, लेकिन सिटिंग होने के बावजूद भी जब हमारा पार्लियामेंट बना था उस समय कम से कम एक साल में डेढ़ सौ से ज़्यादा दिन पार्लियामेंट अटेंड किए जाते थे, पार्लियामेंट ऑर्गेनाइज होती थी, और अब ये जो संख्या है वो धीरे-धीरे घटती जा रही है। लेकिन इससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम ये है कि पार्लियामेंट को ऑर्गेनाइज करवा करके भी जब वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया जा रहा है, जिस प्रोसीजर के तहत वहाँ पर काम होना चाहिए, जो वर्किंग के जो टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन है और भी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उनको जो किया जाना चाहिए वो नहीं किया जा रहा है। इस आर्टिकल में ये भी बोला गया है कि parliament could not adopt remote working and technological solution as several other countries did. बहुत सारे देशों में ये किया गया कि टेक्नोलॉजी के थ्रू पार्लियामेंट को चलाया गया, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं किया गया। अब ये तो हमने बेसिक देखा, हमने वर्तमान में जो चल रहा है वो देखा। अब हम पिछले कुछ सालों का जो ट्रेंड चलता आ रहा है कि किस तरीके से पार्लियामेंट की जो पावर है वो कम होती जा रही है।
वो सारे पॉइंट जो कंसर्न है, जिनके ऊपर चिंता है, वो सारे पॉइंट्स हम देखेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे कि पार्लियामेंट की वैल्यू क्या है और कंक्लूजन में देखेंगे कि वे फॉरवर्ड में हम कैसे अपनी आंसर राइटिंग में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले पॉइंट ऑफ कंसर्न की बात कर लेते हैं। सबसे पहले है बिल। जो वर्तमान समय में जो बिल पास करवाए जा रहे हैं उसमें प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया जा रहा। जैसे जैसे कि बिल कोई आता है, उस बिल को एक पार्लियामेंट कमेटी को भेजा जाए, बिल आने के बाद में वो पार्लियामेंट कमेटी जो सजेशन दे उनको इंक्लूड किया जाए और इससे जो बेहतरीन बिल है वो सामने आए। लेकिन इस समय पार्लियामेंट में क्या होने लग गया कि कुछ समय के दौरान ही बिलों को पास कर लिया जाता है, जो प्रोसीजर है उसको फॉलो नहीं किया जाता, पार्लियामेंट्री कमेटीज़ को बिल को नहीं भेजा जाता, लोगों की रिव्यू नहीं मांगा जाता और इसकी वजह से जो गवर्नमेंट चाहती है वो अपनी मनमानी कर रही है। इस समय इस सेशन में थर्टीन बिल लाए गए और इन थर्टीन बिल में से किसी भी बिल को पार्लियामेंट्री कमेटी के पास में एग्जामिनेशन के लिए रेफर नहीं किया गया। इसमें से कुछ बिल तो ऐसे थे जो बहुत ही ज़्यादा, जिसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होने वाला है। जैसे अगर एग्जाम्पल से हम देखें तो government of national capital territory of Delhi amendment bill 2021, इसमें दिल्ली की जो लेजिस्लेचर है, इलेक्टेड लेजिस्लेचर और लेफ्टिनेंट गवर्नर की जो पावर है उसके लेकर के टसल है इस बिल में, और लेफ्टिनेंट गवर्नर को मोर पावरफुल बनाया गया है। इस बिल को 15 मार्च को लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था और उस हाउस के द्वारा पास भी कर दिया गया। फिर राज्यसभा में 22 मार्च को इसको पास कर दिया, राज्यसभा में 24 मार्च को पास कर दिया गया। लोकसभा में 15 मार्च को तो इंट्रोड्यूस किया, 22 मार्च को पास हो गया, राज्यसभा में 24 मार्च को पास हो गया। अब नेक्स्ट बिल की अगर हम बात करें, mines and minerals development and regulation amendment bill 2021, ये जो बिल है इसने 1957 का जो मिनरल्स एक्ट है, माइंस एंड मिनरल एक्ट, उसमें कुछ चेंजेज किए हैं। और जो कैप्टिव माइंस है, कैप्टिव माइंस मतलब जिस चीज़ के लिए मान लो आपने माइंस ली कि हम इससे जो भी कोयला निकालेंगे, जो भी हम मिनरल्स निकालेंगे, इसका यूज करेंगे हमारे हमारी फैक्ट्री के लिए, ये होता है कैप्टिव माइंस। या फिर दूसरा भी इसका तरीका होता है जिसमें आप माइंस का में से जो निकालो वो खुद के यूज के लिए नहीं बल्कि बेचने के लिए निकालो, तो होता है नॉन कैप्टिव माइंस। तो कैप्टिव माइंस में जो कंडीशन है उसको ईज बनाने की कोशिश की गई है इस बिल में। इस बिल को भी 15 मार्च को इंट्रोड्यूस किया गया था और दोनों ही जो हाउसेज हैं उनके द्वारा एक सप्ताह में पास कर दिया गया। इसके अलावा N A B F I D, national bank for financing infrastructure and development, इसमें गवर्नमेंट जो है एक न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगी फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के लिए। और इसके अलावा नेक्स्ट इंश्योरेंस बिल 2021, इसमें जो इंश्योरेंस सेक्टर है उसमें डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डायरेक्ट मतलब एफ टी I का जो 49 से 74% तक इंक्रीज कर दिया गया। तो ये सारे जो बिल हैं वो दोनों ही हाउसेज के द्वारा पास हो गए हैं और सिर्फ एक सप्ताह के अंदर। इन 13 बिल्स में से जो इसी इसी सेशन में जिनको इंट्रोड्यूस किया गया है और उनमें से आठ को तो इसी सेशन में पास भी करवा दिया गया है। एक तरीके से देखा जाए तो जो पार्लियामेंट है वो काफ़ी फास्ट काम करने लग गई है। लेकिन आप एफिशिएंसी की तो बात कर रहे हो लेकिन एफिकेसी की बात नहीं कर रहे हो। आप क्वांटिटी की तो बात कर रहे हो लेकिन क्वालिटी की बात नहीं कर रहे हो। कोई भी जो बिल है उसको आप भेज ही नहीं रहे हो, कोई भी बिल है उसको आप इंट्रोड्यूस ही नहीं कर रहे हो पार्लियामेंट्री कमेटी को। लोगों की जो राय है वो कैसे सामने आएगी, ये पॉइंट ऑफ कंसर्न है। सबसे पहले पहला कंसर्न हमने डिस्कस किया कि बिल जो लाए जा रहे हैं उनको पार्लियामेंट्री कमेटी पब्लिक रिव्यू इसके लिए भेजा ही नहीं जा रहा है, सीधा पार्लियामेंट रेगुलर दम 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 पास किए जा रही है बिल्स को, और जो बिल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें तो है decline in the efficacy of the committees. देखो यहां पर देखो देखो धीरे धीरे लोकसभा और राज्यसभा जो एफिकेसी है कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी को जो बिल भेजे जा रहे हैं वो धीरे धीरे संख्या गिरती जा रही है। जैसे 14 लोकसभा की अगर हम बात करें तो उसमें 60 परसेंट तक डिक्रीज हुआ, 15 लोकसभा में 71 परसेंट तक डिक्रीज हुआ और सोलहवीं लोकसभा में 27 परसेंट तक डिक्रीज हुआ और जो करंट चल रही है लोकसभा उसमें 11 परसेंट तक डिक्रीज हुआ। मतलब कमेटीज़ की जो एफिकेसी है उसमें डिक्लाइनमेंट आया है। लेकिन इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि कमेटीज़ को जो बिल भेजे जाते हैं ना वो काफ़ी अच्छे सामने आते हैं। जैसे कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड को जब कमेटी को भेजा गया तो कमेटी ने जब अपनी रिकमेंडेशन दी तो ये जो बिल है वो काफ़ी अच्छे वे में इंट्रोड्यूस हुआ। मतलब गवर्नमेंट जो बिल को लेकर के आई थी उसमें काफ़ी चेंजेज हुए और इसको लेकर के बाद में कुछ भी विवाद नहीं हुआ। वर्तमान समय में जो फार्मर्स के द्वारा जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है उसका भी मेन कारण ये है कि उन फार्म लॉज को कभी भेजा ही नहीं गया पार्लियामेंट्री कमेटीज़ को कि पार्लियामेंट्री कमेटीज़ पब्लिक रिव्यू जो ऑर्गेनाइजेशन है फार्मर्स से रिलेटेड उनके रिव्यू के लिए भेजा ही नहीं गया। अगर वो उस प्रोसीजर को फॉलो किया जाता तो हो सकता है कि ये चार महीने से ज़्यादा जो प्रोटेस्ट चल रहा है वो नहीं होता। नेक्स्ट इसमें बताया गया है मोटर व्हीकल्स एक्ट के बारे में कि ये जो मोटर व्हीकल्स एक्ट है इसको भी कमेटी की रिकमेंडेशन के आधार पर चेंज किया गया और उसी की वजह से जो व्यवस्था है वो बहुत शानदार निकल करके आई। नेक्स्ट कंसर्न क्या है कि देखो किसी भी बिल को गवर्नमेंट जो है वो किसी भी बिल को मनी बिल के रूप में इंट्रोड्यूस करती थी। अब मनी बिल के रूप में इंट्रोड्यूस करने से क्या होता है कि उसको राज्यसभा की अनुमति नहीं लेनी होती, राज्यसभा से पास नहीं करवाना होता मनी बिल को, सिर्फ राज्यसभा मनी बिल के ऊपर अपनी राय दे सकती है, रिकमेंडेशन दे सकती है। इसके अलावा जो फाइनेंस बिल है उसमें कुछ अमेंडमेंट किए गए लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन एक्ट 1956 में और उनको भी मनी बिल के तहत।
इसके अलावा ट्राइब्यूनल में रिस्ट्रक्चर, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में और फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्ट में अमेंडमेंट्स किए गए, सबको मनी बिल के तहत इंट्रोड्यूस कर दिया गया। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट को सामने आना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को अपना ऑर्डर पास करना चाहिए कि आप किसी भी बिल को इस तरीके से पास नहीं करवा सकते हो as a money bill introduce कर करके। तो ये तो जो प्रॉब्लम है उसको आप बढ़ा रहे हो, कम नहीं कर रहे हो। इसके अलावा देखो, faulty practice of passing bills without discussion in trend. वर्तमान का जब बजट सेशन आया तो उसमें ये बात डिस्कस की गई कि सेकेंड फेज में हम पाँच मिनिस्ट्री के बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे, लेकिन बाद में सिर्फ तीन मिनिस्ट्री के बारे में अच्छे से डिस्कस हुआ और 76% टोटल बजट का 76% जो बजट है वो बिना किसी डिस्कशन के पास हो गया। और ये जो बिहेवियर है वो ऐसा नहीं है कि अभी चलता आ रहा है, पिछले 15 साल से ट्रेंड चलता आ रहा है और इस समय के दौरान पिछले 15 साल से 70 टू 100% बजट को पास कर दिया गया without discussion in most years. मतलब आप ऐसे नहीं बोल सकते कि सिर्फ एनडीए गवर्नमेंट में ये हो रहा है, यूपीए गवर्नमेंट के समय में भी ये ऐसा होता था। एक प्रॉब्लम क्या है पार्लियामेंट को लेकर के कि डेप्यूटी स्पीकर मिसिंग है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 93 में ये बात बोली गई है कि जैसे ही लोकसभा होती है, पार्लियामेंट बनाई जाती है, उस लोकसभा में जैसे ही लोग आते हैं, दो मेंबर्स को हाउस का स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के रूप में बनाया जाएगा। अब डेप्यूटी स्पीकर जो है ज़्यादा से ज़्यादा ये बोला गया है कि एक महीने के अंदर आप बना सकते हो। 1998, 1999 इस पीरियड को एक्सेप्शन मान लिया जाए तो उसमें 269 डेज में डेप्यूटी स्पीकर बनाया गया था। लेकिन अगर इस समय की बात करें तो डेप्यूटी स्पीकर दो साल से ज़्यादा का समय हो गया, लेकिन डेप्यूटी स्पीकर नहीं मिल पाया है। तो देखो इस तरीके से जो प्रॉब्लम है, जो परेशानी है, उसको सोल्व ना कर करके उसको बढ़ाया जा रहा है। ठीक, पार्लियामेंट की जो फंक्शनिंग है ना वो भी कम होती जा रही है। अब हम कुछ पिछले कुछ समय की बात करते हैं, 2008 के समय जो मानसून सेशन चल रहा था, जो उस समय थे यूपीए गवर्नमेंट, उस समय मानसून सेशन चल रहा था, नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया इसमें, लेकिन जो यूपीए गवर्नमेंट है वो नहीं गिरती है, वो अपनी मेजोरिटी अचीव कर लेती है। लेकिन यूपीए गवर्नमेंट को ये पता लग गया कि दोबारा से जब विंटर सेशन होगा तो उसमें दोबारा से नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाएगा। देखो एक सेशन में एक बार ही नो कॉन्फिडेंस मोशन को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, तो इसीलिए यूपीए गवर्नमेंट ने क्या किया, क्रिसमस टाइम तक, मतलब जिस समय विंटर सेशन होता है उस समय तक इंक्रीज कर दिया मानसून सेशन को, बार बार इस सेशन को एक्सटेंड करते रहे। इस समय उन्होंने आठ बिल पास किए और लोकसभा में, और सिर्फ सत्रह मिनट के अंदर उन्होंने लोकसभा में इसको पास कर लिया।
2009 से 2014 की अगर बात करें तो उस समय लोकसभा में डिसरप्शन बहुत था, मतलब कोई भी काम होता था जो अपोजिशन थी वो मेजोरिटी में आकर के, मतलब वो अपनी आवाज़ बुलंद रख करके और एक तरीके से यूपीए को, मतलब जो काम है जिस एफिशिएंसी से काम होना चाहिए वो उस समय, उस समय के दौरान वो काम उस तरीके से हो ही नहीं रहा था। अगर वर्तमान समय से कंपैरिजन किया जाए उस समय का 2009 से 2014 तक की जो यूपीए टू गवर्नमेंट थी, वर्तमान समय में डिसरप्शन बहुत कम होता है। कोई भी बिल जब इंट्रोड्यूस किया जाता है तो वो अच्छे से पास होता है, लोगों की आवाज़ को सुना भी जाता है। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जो बिल की जो स्क्रूटनी है, मतलब बिल लाया गया लेकिन उसको कमेटीज़ को रेफर नहीं किया जा रहा है, पब्लिक रिव्यू नहीं किया जा रहा है, तो एक तरीके से जो गवर्नमेंट है वो अपनी मेजोरिटी का फ़ायदा उठा रही है और बिल को सिर्फ अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग पास करवा रही है। लास्ट में इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि देखो जो पार्लियामेंट है वो हमारी डेमोक्रेसी में उस एक सेंट्रल रोल रखता है और उसका काम है कि गवर्नमेंट के जो काम है, गवर्नमेंट का जो भी वर्क है उसको चेक किया जाए। तो ये चेक करने की एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है और इसका ये मेन काम है। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि पार्लियामेंट की जो पावर है अगर उनको ढंग से यूज़ नहीं किया जाएगा तो उसकी जो वैल्यू है, जो स्टैंड है, जो पोजीशन है वो समय के साथ डिग्रेड होती जा रही है। मेजोरिटी पावर्स अपने अकॉर्डिंग बिल्स पास करवा रही है और उसको लेकर के जैसे फार्मर प्रोटेस्ट काफ़ी लंबे समय से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसी तरीके से ये जो बिल कुछ समय के दौरान ही जो जैसे मतलब एक सप्ताह में, दो सप्ताह में बिल पास हो रहे हैं, ना किसी कमेटी से रिकमेंडेशन ली जा रही है, ना पब्लिक रिव्यू करवाया जा रहा है, तो इससे जो इफेक्टिवली बिल आने चाहिए, जिनकी एफिकेसी बहुत शानदार होनी चाहिए, ऐसा रिजल्ट सामने नहीं आएगा। तो अगर पार्लियामेंट की जो एफिकेसी को मेंटेन किया जाना चाहिए तो गवर्नमेंट को ये जो प्रपोजल जो दिए गए हैं कि कोई भी बिल लेकर के आए उसकी सफिशिएंट स्क्रूटनी हो, पार्लियामेंट प्रोसीजर को फॉलो किया जाए और तभी वो बिल एक एक्ट के रूप में इंट्रोड्यूस हो। मतलब लोगों की जो एस्पायरेशंस हैं, होप्स हैं, उनको फुलफिल करने के लिए बिल होना चाहिए, ना कि गवर्नमेंट अपनी पर्सनल एस्पायरेशन और जो होप्स हैं उनको फुलफिल करने के लिए बिल लेकर के आए। नेक्स्ट आर्टिकल महाराष्ट्र से रिलेटेड है। अभी कुछ समय पहले की बात है, महाराष्ट्र की हॉस्पिटल में आग लग गई थी और उसी की वजह से जो इन्फेंट्स हैं उनकी डेथ हो गई थी। सेम प्रोसीजर फिर से रिपीट हुआ है। एक मॉल में हॉस्पिटल बनाई गई थी अस्थायी रूप से, जैसा कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के केसेज बढ़ने की वजह से अस्थायी रूप से हॉस्पिटल बनाई गई थी और उस अस्थायी रूप से उसको परमिशन ख़त्म भी होने वाली थी थर्टी वन मार्च को। लेकिन परेशानी क्या हुई कि वहाँ पर आग लग जाती है मॉल में नीचे किसी शॉप में और उसकी वजह से कुछ कोविड नाइन्टीन के पेशेंट जो वेंटिलेटर पर थे उनकी डेथ हो गई और इसमें सीधा सा अगर हम देखें कि महाराष्ट्र में जो आगजनी की हॉस्पिटल में स्पेशली जो फायर से रिलेटेड प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है उनको एड्रेस करने की आवश्यकता है। स्पेशली जो हमारा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसके तहत कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं स्पेशली हॉस्पिटल के लिए कि हॉस्पिटल की बिल्डिंग किस तरीके की होनी चाहिए। ऐसे नहीं है कि आप कहीं भी हॉस्पिटल बना दोगे, हॉस्पिटल के लिए वेंटिलेशन होना चाहिए। स्पेशली जब भी प्रॉब्लम होती है तो एक एग्जिट ऐसा डोर होना चाहिए जिससे हम परेशानी के समय में वापस बाहर निकल सकें। फायर से रिलेटेड प्रॉब्लम वहाँ काफ़ी इशू रहता है, इसीलिए जो भी वहाँ पर सामान होता है हॉस्पिटल में उनको जो स्विच बोर्ड होते हैं उनसे दूर होने चाहिए। मतलब ऐसे जो ऑब्जेक्ट जो फ्लेमेबल हैं उनको स्विच बोर्ड से दूर होना चाहिए। जो इलेक्ट्रिसिटी का वर्क है वो अच्छे तरीके से होना चाहिए, कोई भी तार खुला नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से पिछला जब इंसिडेंट हुआ था तो इसी तरीके का इंसिडेंट हुआ था कि इलेक्ट्रिसिटी का वर्क चल रहा था, जो वायर्स थे वो ओपन थे और उसी की वजह से आग लग गई थी। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि देखो फिर से फायर की प्रॉब्लम हुई है, फिर से कमेटी बिठाई जाएगी, फिर से रिकमेंडेशन आएंगी, फिर दोबारा इंसिडेंट होगा, फिर बोला जाएगा कि पहले ही ऐसा हुआ था, उसमें ऐसी रिकमेंडेशन आई थी। रिकमेंडेशन आने से कुछ नहीं होने वाला, कुछ चेंज नहीं होने वाला जब तक वो चीज़ें बेसिक पॉइंट पर, ग्राउंड लेवल पर इम्प्लीमेंट नहीं किए जाएंगी। किसी भी हॉस्पिटल को जब आप परमिशन दे रहे हो तो उसकी जो सारी गाइडलाइंस हैं उनको नहीं चेक किया जाएगा जब तक ब्यूरोक्रेसी में जो भ्रष्टाचार है, करप्शन है, वो ख़त्म नहीं होगा, किसी भी तरीके से हॉस्पिटल को पैसे के बल पर पास नहीं करवाया जाएगा, तब तक मतलब सब कुछ फ्री फेयर तरीके से नहीं होगा, तब तक ये प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होने वाली है। कितनी ही कमेटी बैठ जाए, कितनी ही कमेटी की रिकमेंडेशन आ जाए, परेशानी इसी तरीके से अल्टरनेट तरीके से रिपीटेड होती रहेंगी। तो अगर परेशानी को परमानेंट सॉल्यूशन देना है तो जो भी रिकमेंडेशन आती है उनको अच्छे से इम्प्लीमेंट करना है, जो भी कारण है उनको नोटिस करना है, उनके अकॉर्डिंग काम करना है कि आने वाले समय में ये प्रॉब्लम दोबारा रिपीट ना हो। तो ये हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.